नमस्कार, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel ask Ashwanijee में। फ्रेंड्स, आपसे जो सवाल आते हैं मेरे पास और उसी के आधार पर मैं वीडियोस बनाता हूं। अभी कई लोगों ने मुझे ये सवाल पूछा है कि सर, ये माइंड प्रोग्रामिंग को लेकर बहुत सारे कोर्सेज अवेलेबल हैं, माइंड प्रोग्रामिंग को लेकर बहुत सारी बातें होती हैं जहां पर यह कहा जाता है कि subconscious Mind को आप रीप्रोग्राम कर सकते हैं, तो इसके ऊपर थोड़ा आप विस्तार से बताइए। आज का जो ये वीडियो है इसी विषय के ऊपर है और मैं आपको बड़े सटीक रूप से लॉजिकली एग्जाम्पल्स के साथ मैं आपको समझाऊंगा कि दरअसल में माइंड क्या है और क्या माइंड को प्रोग्राम किया जा सकता है। लेकिन सबसे पहले हमें यह समझना पड़ेगा कि अभी तक हमको जो मन के बारे में बताया गया है, मन की जो संकल्पना हमें बताई गई है कि हमारा एक subconscious Mind होता है, एक कॉन्शियस Mind होता है और subconscious Mind को हम रीप्रोग्राम कर सकते हैं और उसके जरिए हम जीवन में बहुत कुछ प्राप्त कर सकते हैं, जो भी बनना चाहे बन सकते हैं, जो भी प्राप्त करना चाहे प्राप्त कर सकते हैं। आइए आज इस बात को हम लॉजिकली एग्जामिन करते हैं। दरअसल में सच्चाई ये है कि मन की जो संकल्पना है, मन के बारे में अभी तक जो बताया गया है हमें कि हमारा एक कॉन्शियस Mind होता है, एक subconscious होता है और subconscious Mind को प्रोग्राम किया जा सकता है, दरअसल में इसमें कितना सच है। मन जो है ये एक बहुत ही दिलचस्प विषय है, लेकिन साथ-साथ मन एक मोस्ट मिसअंडरस्टूड विषय भी है जिसको अभी तक किसी ने भी सही रूप से समझा नहीं है। अगर मैं ये कहूं कि अभी तक मन के बारे में जितने भी लोगों ने, चाहे वो किताब के माध्यम से कहा हो, चाहे वो कोई वर्कशॉप, सेमिनार, शिविर के माध्यम से कहा हो, जितने भी लोगों ने मन के बारे में अभी तक बात की है वो पूर्ण सत्य नहीं है। हमें ये बताया गया है कि subconscious Mind पावरफुल है। पहली बात तो यह है, आज तक किसी ने भी subconscious Mind और कॉन्शियस Mind को डिफाइन करके समझाया नहीं है कि दरअसल में subconscious Mind है क्या, उसे subconscious क्यों कहा जाता है। तो आज मैं बड़े सटीक रूप से लॉजिकली उदाहरण के साथ इस वीडियो में मैं आपको समझाने वाला हूं और ये वीडियो बड़ा मजेदार होने वाला है। मैं आपको रिक्वेस्ट करता हूं कि इस वीडियो को पूरा देखिएगा जरूर और मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि अगर इस वीडियो को आपने पूरा देख लिया और समझ लिया तो मन के बारे में आपकी अभी तक की जो सोच थी बदल जाएगी। और मन की शक्ति सही मायने में क्या है, मन की शक्तियों का आप किस रूप से किस तरह उपयोग कर सकते हैं और उससे अपने जीवन में क्या फायदा आप ले सकते हैं, ये आपको बखूबी समझ में आ जाएगा। तो अभी तक आपने देखा होगा कि जितने भी लोग मन के बारे में बात करते हैं वो अक्सर इस उदाहरण को देते हैं। ये उदाहरण से समझाते हैं कि कॉन्शियस Mind जो है वो, अ, टेन परसेंट है, subconscious Mind की जो पावर है वो है ऑलमोस्ट नाइन्टी परसेंट है और कहा जाता है कि subconscious Mind ज़्यादा पावरफुल है।
दरअसल में आपने वो कहानी सुनी होगी कि चार अंध इंसानों को ये कहा गया कि पास में कोई एक हाथी खड़ा था, तो चार अंध इंसानों को यह कहा गया कि वहां हाथी खड़ा है, उसे जाकर छूकर बताइए कि हाथी कैसा होता है। एक अंध इंसान गया, उन्होंने हाथी की पूंछ को पकड़ा और कहा कि हाथी रस्सी जैसा होता है। दूसरा अंध इंसान गया, उन्होंने हाथी के पैर को छुआ और कहा कि हाथी खंभे जैसा होता है। और तीसरा अंध इंसान जो गया, उन्होंने हाथी की पीठ को छूकर बोला कि हाथी तो दीवार जैसा है। और इसी तरह से चारों अंध इंसानों ने हाथी के बारे में अपना अपना जो अनुभव है, परसेप्शन बताया। और हम जानते हैं कि चारों लोगों ने जो बताया हाथी के बारे में, वो उनका निजी दृष्टिकोण था और गलत था। मन के बारे में भी कुछ ऐसा ही हुआ है। अभी तक जितने भी लोगों ने पूरे विश्व में मन के बारे में कुछ बताने की कोशिश की है, चाहे वो किताब के माध्यम से हो, चाहे वो कोई शिविर के माध्यम से हो, वो उनका निजी दृष्टिकोण है। मन के बारे में जो भी बताया गया है वो पूर्ण सत्य नहीं है। अब आप सोचोगे Ashwanijee इतने बड़े-बड़े लोगों ने मन के बारे में बड़ी-बड़ी किताबें लिखी हैं, बड़े प्रसिद्ध लोग हैं, क्या वो गलत है? खैर कोई बात नहीं, मैं आपको कुछ बातें समझाता हूं। अगर मेरी बात में दम नजर आए तो इस वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, कमेंट भी करिएगा और अच्छा लगे तो शेयर भी करिएगा और इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा। तो जरा समझिए कि ये जो उदाहरण दिया जाता है मन के बारे में समझाने के लिए कि tip of an iceberg is like conscious mind, जो कि 10% है, और आइसबर्ग का जो पानी की सतह के नीचे का हिस्सा जो है subconscious Mind है। तो पानी का जो हिस्सा, समंदर के पानी का जो हिस्सा ठंड की वजह से जमकर बर्फ बन गया है और आइसबर्ग बन गया है, उसकी जो ऊपरी सतह है उसकी नोक को अगर हम कॉन्शियस Mind के साथ कंपेयर करते हैं और आइसबर्ग का वो हिस्सा जो पानी की सतह के नीचे है उसको अगर हम subconscious Mind के साथ कंपेयर करते हैं, तो जरा एक बात बताइए, समंदर का ये पानी का बाकी जो हिस्सा है जो जमकर बर्फ नहीं बना है उसको हम क्या कहेंगे? वो है अनकॉन्शियस Mind है। और इसकी अक्सर लोग अवगणना करते हैं। कुछ लोग ये तर्क कर सकते हैं, अच्छा नहीं नहीं, ये तो जो, अ, सतह के नीचे, आइसबर्ग की सतह के नीचे जो भी सारा हिस्सा है, पानी है, बर्फ बन के जो आइसबर्ग का हिस्सा है वो भी और पानी है, वही subconscious है। चलो ये भी बात मान लेते हैं, लेकिन इसको आज तक किसी ने डिफाइन नहीं किया है। दरअसल में मन के तीन हिस्से हम मान सकते हैं, कॉन्शियस, subconscious और अनकॉन्शियस।
अगर ये tip of an iceberg conscious है और आइसबर्ग का नीचे का जो हिस्सा है वो subconscious है, तो पानी का जो बाकी का हिस्सा है वो है अनकॉन्शियस। अभी आइए इसको डिफाइन करके मैं आपको जो है समझाता हूं। लेकिन इसके पहले मैं आपको ये पूछना चाहूंगा कि हम अक्सर ये कहते हैं कि subconscious Mind पावरफुल है। चलिए इसको भी समझते हैं एक उदाहरण के जरिए। यहां पर आप इस चित्र में देख रहे हैं कि एक हाथी है, हाथी के ऊपर एक महावत बैठा है। अब ये हाथी और महावत दोनों में से पावरफुल कौन है? कई बार अक्सर कुछ लोग कहते हैं कि हाथी पावरफुल है, हाथी ताकतवर है, पावरफुल नहीं। अगर महावत को यह कहा जाए कि तुम्हें बहुत बड़ा लकड़े का एक तना है, मान लीजिए 200-300 किलो वजन का एक लकड़ा है, उसको उठाना है, महावत में उतनी ताकत नहीं है कि वो उठा पाए, लेकिन महावत में वो शक्ति है कि हाथी की ताकत का वो उपयोग कर सकता है, हाथी के पास वो अपना काम करवा सकता है। तो इसका मतलब यह हुआ कि हाथी ताकतवर है, महावत पावरफुल है, शक्तिशाली है। हाथी स्ट्रांग है पर महावत पावरफुल है। तो शक्ति और बल का अंतर समझिए। ठीक उसी तरह हमारा कॉन्शियस Mind जो है वो महावत की तरह पावरफुल है, और ये जो हाथी है वो subconscious Mind कह लीजिए या अनकॉन्शियस Mind कह लीजिए, वो अनकॉन्शियस Mind या subconscious Mind हाथी की तरह ताकतवर है। यहां पर अभी भी मैं कहूंगा कि दरअसल में कॉन्शियस Mind और subconscious Mind में भी फर्क है। यही कंसेप्ट मैं आपको बड़े सटीक उदाहरण के साथ, कॉन्शियस क्या है, subconscious क्या है और अनकॉन्शियस क्या है, ये मैं आपको विस्तार से समझाऊंगा। हालांकि मैं अपने कोर्सेज में, हमारा जो कोर्स है दिव्य दृष्टि आकाशिक रिकॉर्ड्स और माइंड मास्टरी, इसमें मैं ये बड़े विस्तार से समझाता हूं। लेकिन मैं ये चाहता हूं कि कई ऐसे लोग हैं जो मेरा कोर्स शायद नहीं कर सकते, उनको भी ये जानना जरूरी है, क्योंकि ये जो नॉलेज है, सटीक सही नॉलेज है, वो तो सभी के लिए उपलब्ध होना चाहिए। तो इसलिए इस वीडियो के माध्यम से बाकी लोगों को भी मैं इस बात से जागरूक करने की कोशिश कर रहा हूं कि अभी तक आपको जो बताया गया है मन के बारे में कि subconscious Mind पावरफुल है, उसको रीप्रोग्राम कर सकते हैं, ये सत्य नहीं है। आप कहोगे कमाल है कि पूरे विश्व में अभी तक इतने बड़े-बड़े लोग जिन्होंने किताब लिखी है, डॉक्टर जोसेफ मर्फी ने किताब लिखी है पावर ऑफ subconscious Mind, और आप ये डंके की चोट पे दावा करते हैं कि ये गलत है। कोई बात नहीं, वीडियो देखेगा और यकीन मानो मेरी बात में दम नजर आए तो कमेंट जरूर करिएगा। दरअसल में समझिए कि कॉन्शियस क्या है, subconscious क्या है। आइए इसको एक उदाहरण से समझते हैं। तो आइए, कॉन्शियस Mind क्या है, subconscious Mind क्या है और अनकॉन्शियस क्या है, और सही मायने में कौन सा Mind पावरफुल है, क्या Mind को प्रोग्रामिंग कर सकते हैं, इस बात को हम बड़े सटीक रूप से उदाहरण के साथ समझते हैं। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि स्लाइड में मैंने दिखाया है कि दो कमरे हैं।
ये कमरे में एक पुरुष खड़ा है और दूसरे कमरे में एक महिला खड़ी है। आप देख रहे हैं कि पुरुष के शरीर के आसपास एक नीले रंग का दायरा बनाया है, महिला के शरीर के आसपास सफेद रंग का एक दायरा बनाया है। अब जरा समझिए, वो है उनकी चेतना का दायरा, यानी कि कॉन्शियसनेस, कॉन्शियस माइंड। जैसे मैं इस कमरे में खड़ा हूं, इस वीडियो को शूट कर रहा हूं और मेरे सामने जो भी आसपास दो से तीन फीट के दायरे में जो भी भौतिक चीजें हैं उसको मैं अपने पांच इंद्रियों के द्वारा, अपने फाइव फिजिकल सेंसेस के द्वारा अनुभव कर सकता हूं, क्योंकि वो मेरी चेतना के दायरे में है और इसलिए उसे कहा जाएगा कॉन्शियस अवेयरनेस का दायरा, कॉन्शियस माइंड। लेकिन इस चार दीवारी के भीतर जहां पर मैं खड़ा हूं, इस चार दीवारी के भीतर बहुत सारी चीजें हैं जो मुझे पता भी है कि हाँ एक कोने में कुछ पड़ा है, लेकिन मैं उसका अपनी पांच सेंसेस के जरिए अनुभव नहीं कर रहा। मुझे पता है कि हाँ एक कोने में एक गमला पड़ा हुआ है, मतलब इस चार दीवारी के भीतर प्रकट रूप से वो है पर प्रत्यक्ष नहीं है। प्रकट है, प्रत्यक्ष नहीं है, मतलब मैं अपने पांच सेंसेस के जरिए उनका अनुभव नहीं कर रहा। मतलब प्रकट है, प्रत्यक्ष नहीं है। इसका मतलब कि ये जो दो दीवार है जिसके बीच में डिस्टेंस है मान लीजिए 20 फीट, वो हो गया स्पेस। एक दीवार से दूसरी दीवार तक जाने में जो समय लगेगा मान लीजिए 15 सेकंड, वो हो गया टाइम। तो हमारी जो चेतना है वो भौतिक स्तर पर टाइम एंड स्पेस के भीतर सीमित होती है। तो टाइम एंड स्पेस के भीतर हमारी चेतना का वो जो दायरा जहां पर हम पांच इंद्रियों के जरिए अनुभव कर रहे हैं, जो प्रत्यक्ष है, वो है हमारी कॉन्शियसनेस का दायरा, कॉन्शियस माइंड। लेकिन इसी चार दीवारी के भीतर का वो दायरा जो प्रकट है पर प्रत्यक्ष नहीं है, जिसका हम अनुभव नहीं कर रहे हैं, is it is sub part of consciousness, sub part. Time and space के भीतर का वो हिस्सा माइंड का जो कि पूरे ब्रह्मांड में व्याप्त है, ओमनीपोटेंट है, ओमनीप्रेजेंट है, उस ओमनीपोटेंट ओमनीप्रेजेंट माइंड का वो हिस्सा जो इस कमरे के भीतर है, जो प्रकट रूप से है लेकिन प्रत्यक्ष नहीं है, जिसको मैं अपनी पांच सेंसेस के जरिए अनुभव नहीं कर रहा, that is sub part of consciousness, और इसीलिए उसको कहा जाता है सब कॉन्शियस। अब जरा समझिए कि इस कमरे के बाहर भी तो बहुत सारा स्पेस है। ये जो पुरुष खड़ा है इस कमरे में, उसके बाहर भी तो पूरे ब्रह्मांड में वो स्पेस है, तो उसको आप इग्नोर नहीं कर सकते। जैसे कि मैंने उदाहरण दिया था कि टिप ऑफ आइसबर्ग जो है कॉन्शियस है, आइसबर्ग का नीचे का हिस्सा subconscious है, तो समुद्र के पानी का वो हिस्सा जो अभी बर्फ बन के जमा नहीं है, यू कांट इग्नोर दैट, दैट इज़ अनकॉन्शियस. तो ये कमरे के बाहर जो स्पेस है वो अनकॉन्शियस है। अब जरा रिलेट करते हैं इस एग्जाम्पल से। इस कमरे में जो महिला खड़ी है उसके आसपास जो सफेद रंग का दायरा है वो है उनका चेतना का दायरा, कॉन्शियसनेस। और इसी कमरे का वो हिस्सा जो पीच कलर का, ग्रीन कलर का है, लाइट ग्रीन कलर का, वो है उनका subconscious. लेकिन इसी महिला के लिए पास वाले कमरे में जितना भी स्पेस है और पूरे ब्रह्मांड में जितना भी स्पेस है वो उनका अनकॉन्शियस है। और मन को या हमारी चेतना को समय और स्थल की सीमा लागू नहीं होती है। You can transcend your mind. आप अपनी चेतना को व्याप बढ़ा सकते हो, समय और स्थल के परे लेके जा सकते हो, उसको कोई सीमा नहीं है। तो अगर मान लीजिए ये महिला में ऐसी खूबी है कि वो अपनी चेतना के दायरे को इतना बढ़ा ले कि पास वाले कमरे में जो इंसान खड़ा है उसकी चेतना के साथ भी अपनी चेतना को मर्ज कर लेती है, तो इसका मतलब ये हुआ कि इस पुरुष के चेतना में जो भी थॉट्स हैं या जो भी मेमोरीज हैं उनको भी ये महिला एक्सेस कर सकती है। और आपने भी अपने जीवन में ये कई बार अनुभव किया है कि आपके सामने कोई इंसान बैठा है, वो कुछ सोच रहा है और आप कुछ बोलते हो, तब सामने वाला इंसान कहता है कमाल हो गया, मेरे दिमाग में भी यही विचार चल रहा था, ऐसा क्यों हुआ? ऐसा इसलिए हुआ कि अनायास कभी-कभी आपकी चेतना का दायरा इतना बढ़ गया कि दूसरे इंसान की चेतना के साथ वो मिक्स हो गया, मर्ज हो गया, और दोनों इंसान की जो ब्रेन की फ्रीक्वेंसी उस वक्त वो समान हो गई। तो इसलिए कहते हैं हमारी वेवलेंथ मैच हो गई, कहते हैं ना। सो ये एग्जाम्पल मैंने दिया कि this is how we define conscious, subconscious and unconscious. I hope it is very clear कि हमारी चेतना का वो जो दायरा है जिसको हम पांच सेंसेस के जरिए फिजिकली भौतिक रूप से अनुभव कर रहे हैं वो है कॉन्शियस माइंड या कॉन्शियसनेस का दायरा, और टाइम एंड स्पेस के भीतर का वो दायरा जो प्रकट रूप से है लेकिन हम पांच सेंसेस के जरिए अनुभव नहीं करते हैं, उसको कहेंगे सब पार्ट ऑफ कॉन्शियस, मतलब subconscious. लेकिन इस चार दीवारी के बाहर पूरे ब्रह्मांड में जो स्पेस है वो है अनकॉन्शियस। तो अगर हम ये कहें कि subconscious Mind ही बहुत पावरफुल है, क्या हम मन को बड़े संकुचित परिप्रेक्ष्य में नहीं समझ रहे हैं? दरअसल में मन तो पूरे ब्रह्मांड में व्याप्त है। तो सही मायने में क्या अब आते हैं इस बात पे कि क्या मन को प्रोग्राम किया जा सकता है? इस कमरे में बहुत सारी हवा है, इसमें ऑक्सीजन है। मैं अपनी सांसों में हवा भर रहा हूं, अपनी सांसों में जो हवा मैं भर रहा हूं वो पूरे पृथ्वी में जो व्याप्त हवा है उसमें से कुछ हवा इस कमरे में है, और उस कमरे में भी, इस कमरे में जो हवा है उसमें से भी कुछ हिस्सा मैं अपनी सांसों में भर रहा हूं, तो इस व्याप्त हवा में से कितनी हवा मैं अपनी सांसों में या कितना ऑक्सीजन मैं अपने लंग्स में भरूंगा, ये किस बात पर निर्भर करता है? मेरी लंग्स की कैपेसिटी पर। मैं आसपास में जो स्पेस है उसमें हवा है, उसमें मैं कुछ प्रोग्राम नहीं कर सकता, लेकिन मैं अपने लंग्स की कैपेसिटी को बढ़ा सकता हूं ताकि मैं ज्यादा से ज्यादा ऑक्सीजन अपने लंग्स में भर सकूं। मैं हवा को प्रोग्राम नहीं कर सकता कि जिससे ज्यादा ऑक्सीजन मेरे अंदर आ जाए। ठीक उसी तरह you cannot program mind, you can program your brain. ये आपका ब्रेन है जो एक डिवाइस है जो कि कॉन्शियसनेस को जनरेट करता है। सो, आप अपने दिमाग की कैपेसिटी को बढ़ा के अपनी चेतना के व्याप को बढ़ा सकते हैं और ज्यादा से ज्यादा मन की जो ओमनीपोटेंटनेस है या ओमनीप्रेजेंटनेस है उसका उपयोग कर सकते हैं। ठीक वैसे जैसे एक जहाज समंदर के पानी में जा रहा है, समंदर की मौजें उछलती हैं और उस मौजों की वजह से जो शिप है वो हिलने डुलने लगता है। तो क्या आप समंदर के पानी को प्रोग्राम कर सकते हो? नहीं। समंदर की मौजों का स्वभाव है वो उछलते रहना, लेकिन जहाज में, शिप में वो एक सेल होता है। आपने देखा होगा कि एक कपड़ा होता है एक बाम्बू के साथ में लगा हुआ, तो सेलर है जो है वो उस सेल को हवा के रुख के हिसाब से मोड़ के अपने जहाज को सही दिशा में लेके जाता है। तो मान लीजिए कि समंदर का पानी जो है ना वो मन की तरह है, that is mind. और आपकी चेतना जो है, कॉन्शियसनेस कहोगे, चित्त कहोगे, वो है सेल, और ब्रेन जो है ना वो है सेलर। समझिए इस एनालॉजी को। दिमाग है वो सेलर है, चित्त है वो सेल है। तो जैसे एक कुशल नाविक अपने सेल को हवा के रुख के हिसाब से उसका दिशा बदल के नाव को सही दिशा में लेके जाता है, वैसे ही आप अपने दिमाग के उपयोग से चित्त शक्ति का उपयोग करते हैं और उस प्रकार से आप अपने जीवन को सही दिशा दे सकते हैं। और इसीलिए मैं कहना चाहूंगा, आप इस बात को बड़े बखूबी समझ लीजिए कि the real power of mind does not lie in using the power of subconscious mind, but real power of mind lies in using omnipotent and omnipresent mind consciously. मन की शक्ति का सही उपयोग अर्ध जागृत मन या subconscious Mind की शक्ति का उपयोग करना नहीं है, पर मन की शक्ति का सही उपयोग पूरे ब्रह्मांड में व्याप्त जो मन है उस ब्रह्मांड में व्याप्त मन का जागृत रूप से उपयोग करना है।
अब सवाल ये आता है कि हम मन की शक्ति का कैसे उपयोग करते हैं। पहली बात तो मन की शक्ति का आप उपयोग नहीं करते हैं, आप चित्त की शक्ति के जरिए मन का उपयोग करते हैं। ठीक वैसे जैसे एक कुशल नाविक सेल की मदद से समंदर की मौजों के अंदर अपने नाव को सही दिशा देता है, उसी तरह आप अपनी चेतना का, अपनी चित्त शक्ति का दो अलग-अलग तरीके से उपयोग करते हैं और उसको कहते हैं expanded consciousness and extended consciousness. Expanded consciousness क्या है? जैसे आप मैग्नीफाइंग ग्लास का उपयोग करते हो, किताब को पढ़ने के लिए अगर अक्षर छोटे हैं तो मैग्नीफाइंग ग्लास से आप अक्षरों को बड़ा करके देखते हैं। और दूसरा मैग्नीफाइंग ग्लास का उपयोग यह है कि धूप में आप कागज के टुकड़े के ऊपर अगर मैग्नीफाइंग ग्लास को फोकस करते हो तो मैग्नीफाइंग ग्लास सूरज की रोशनी को कागज के ऊपर एक बिंदु में फोकस करता है और कागज जलता है। ठीक उसी तरह आप अपने चेतना की शक्ति का एक्सटेंडेड कॉन्शियसनेस अपने किसी लक्ष्य के ऊपर अपनी चेतना की शक्ति को फोकस करने के लिए, ताकि आप उसको मैनिफेस्ट कर पाएं। और यह है मन की शक्ति का सही प्रयोग। और इसलिए मैंने जैसे कि कहा कि मन की शक्ति का सही उपयोग अर्धजागृत मन की या subconscious Mind की शक्ति का उपयोग करने में नहीं है, पर मन की शक्ति का सही उपयोग पूरे ब्रह्मांड में व्याप्त जो मन है, ऑमनीपोटेंट है, ऑमनीप्रेजेंट है, उस मन की शक्ति का उपयोग जागरूक रूप से करना यह है मन की शक्ति का सही उपयोग। पूरे पृथ्वी में हवा व्याप्त है, उसको आप प्रोग्राम नहीं कर सकते, हवा के रुख को नहीं बदल सकते, लेकिन उसी हवा का उपयोग आप पवन चक्की के जरिए बिजली पैदा करने के लिए कर सकते हैं। ठीक उसी तरह आप मन को प्रोग्राम नहीं कर सकते, लेकिन उस मन की जो शक्ति है उनका उपयोग अपनी चित्त शक्ति के द्वारा, जैसे विंडमिल के जरिए बिजली पैदा होती है, वैसे आप अपने चित्त के जरिए उस मन की शक्ति का उपयोग कर सकते हैं। कैसे? एक्सपांडेड कॉन्शियसनेस। कहते हैं ना कि सारे सवालों के जवाब हमारी चेतना के भीतर ही हैं। हम अपनी चेतना के व्याप को बढ़ा सकते हैं। कई सारे ऐसे सवाल हमारे जीवन के हैं जिसके जवाब हम ढूंढते हैं, कई सारे हमारी समस्याएं हैं जिनका हल हम ढूंढते हैं। सारी समस्याओं का हल हमारी चेतना के भीतर है। जब तक हमारी चेतना का दायरा सीमित है तब तक हमें वो सारे सवालों के जवाब नहीं मिलते हैं, लेकिन जब चेतना का दायरा हम बढ़ाते हैं सारे सवालों का जवाब मिलता है। और वही हम अपने दिव्य दृष्टि आकाशिक रिकॉर्ड कोर्स में सिखाते हैं कि कैसे आप अपनी चेतना का दायरा बढ़ाते हो और उससे अपने जीवन की समस्याओं का समाधान प्राप्त कर सकते हैं। तो expanded consciousness and extended consciousness. कई लोग मुझे पूछते हैं कि सर ये आपका दिव्य दृष्टि आकाशिक रिकॉर्ड्स जो कोर्स है उसमें आप आकाशिक रिकॉर्ड को कैसे एक्सेस करना ये सिखाते हैं, और साथ में आप ये भी कहते हैं कि आप टाइम ट्रैवल के जरिए सेशन करके, टाइम ट्रैवल का सेशन के द्वारा किसी व्यक्ति के प्रॉब्लम का सॉल्यूशन देते हैं। तो ये टाइम ट्रैवल और आकाशिक रिकॉर्ड्स में फर्क क्या है? तो फर्क यही है कि एक्सपांडेड कॉन्शियसनेस, एक्सटेंडेड कॉन्शियसनेस। किसी एक चीज को आप मैग्नीफाइंग ग्लास के द्वारा देखते हो, मैग्नीफाई करके, वो हो गया आकाशिक रिकॉर्ड रीडिंग। लेकिन उसी चीज को आप माइक्रोस्कोप के द्वारा देखते हो, फर्क है ना। माइक्रोस्कोप में आप ज्यादा क्लैरिटी से बिल्कुल माइन्यूट डिटेल आप देख सकते हैं, यहां तक कि मॉलिक्यूलर लेवल तक जा सकते हैं, और इसे कहेंगे एक्सटेंडेड कॉन्शियसनेस। तो ये है टाइम ट्रैवल का सेशन जो कि माइक्रोस्कोप के जरिए देखते हैं, एक्सटेंडेड कॉन्शियसनेस। ठीक है, आकाशिक रिकॉर्ड क्या है? एक्सपांडेड कॉन्शियसनेस, जिसमें आप अपनी चेतना का दायरा बढ़ाते हैं, जीवन की जो समस्या है आपकी उसमें you get a divine insight, एक डिवाइन गाइडेंस जो आपकी चेतना में इनकलकेट होता है फ्रीक्वेंसी के रूप में, और आपका ब्रेन उसे प्रोसेस करके आपको सांकेतिक रूप में या वर्बली ड्रीम के रूप में, या आप उसको डिकोड कर सकते हैं, उसको समझ सकते हैं। उम्मीद करता हूं मैंने ये जो आपको ये समझा है मन के बारे में कि वाकई में कौन सा मन शक्तिशाली है, मन की संकल्पना क्या है, कॉन्शियस क्या है, subconscious क्या है, अनकॉन्शियस क्या है, मैंने आपको एग्जाम्पल के साथ डिफाइन करके समझाया, जो आज तक किसी ने भी, मैं दावे से ये कह सकता हूं, किसी ने भी किसी भी किताब में आपको ये नहीं समझाया होगा कि how can you define subconscious, जो कि मैंने बताया कि टाइम एंड स्पेस का भीतर का वो हिस्सा जो प्रकट रूप से है लेकिन प्रत्यक्ष नहीं है, जिसका आप पांच सेंसेस के जरिए अनुभव नहीं करते, इसलिए उसको subconscious कहा जाता है। और इस कमरे के बाहर का पूरा जो स्पेस है ब्रह्मांड में व्याप्त है उसको अनकॉन्शियस कहते हैं। मन की शक्ति का सही उपयोग है, पूरे ब्रह्मांड में व्याप्त जो मन है उसकी शक्ति का उपयोग करना है कॉन्शियसली, जागृत रूप से अपनी चित्त की शक्ति के जरिए। उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। लाइक जरूर करें, कमेंट भी जरूर करें, क्योंकि आप कमेंट करते हैं ना तो इससे हमको भी प्रेरणा मिलती है। हमें लगता है कि ज्यादा ज्यादा अच्छे टॉपिक के ऊपर आपको इसी तरह से परमात्मा ने जो भी हमें क्षमता दी है उससे आपको अवगत कराए। और मैं आपको बता दूं कि मेरे वीडियोस आप देखते होंगे कि ऐसा नहीं है कि जस्ट कॉपी पेस्ट होते हैं, मेरा डीप रिसर्च होता है, सालों का रिसर्च होता है, और वो मैं आपको बताने की, समझाने की कोशिश करता हूं। तो इसे लाइक करें, कमेंट भी जरूर करें, शेयर जरूर करिए मेरे वीडियोस को ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ, ताकि सबको, देखो ये नॉलेज मन के बारे में आपको नहीं लगता कि सभी को इसके बारे में जानने का हक है, जब तक कि हम अभी तक हमें गुमराह ही किया गया है। मैं ये नहीं कहता कि सबने जानबूझ के गुमराह किया, लेकिन जिन्होंने भी मन के बारे में अभी तक बताने की कोशिश करी है वो उनका निजी दृष्टिकोण है, लेकिन मैंने आपको लॉजिकली एग्जांपल के साथ समझाया, तो इसे शेयर जरूर करिए। अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी जरूर करें। धन्यवाद, शुक्रिया।